हेलो गाइस, स्वागत है आपका Gadgets Infinity में। दोस्तों, दिखने में अच्छा लुक रखने वाली तो आपने कई मशीनें देखी होंगी। अब आप इस वीडियो में ऐसी कई सारी मशीनें देखने वाले हैं जो एक मॉन्स्टर की तरह दिखती हैं और इनका काम भी किसी मॉन्स्टर के काम की तरह ही खतरनाक और लोड वाला होता है। ये मशीनें अपने आगे बड़े बड़े स्टोन को भी नहीं टिकने देती और इनकी खतरनाक धार से कोई भी नहीं बच पाता। और इसी के साथ आपको एग्रीकल्चर में काम आने वाली मशीनें भी इस वीडियो में हैं और टेनिस बॉल कैसे बनती है उसका पूरा प्रोडक्शन भी आपको इसी वीडियो में दिखने वाला है दोस्तों। तो फिर देर किस बात की, चलो स्टार्ट करते हैं इस कमाल के वीडियो को। नंबर दस, फ्यूरियन। लंबे लंबे पाइप से जुड़कर ये किसी तरह का शेड नहीं है, एक बिल्कुल नई मेंशन है जिसे एक्सोबायोनिक एक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके बनाया गया है। एक हैवी मशीन या किसी खतरनाक मॉन्स्टर की तरह दिखने वाला ये एक ऐसा इन्वेंशन है जो एक ह्यूमन की तरह टेरेन पर चलता है और चलने के लिए इसके पास अपने चार मॉन्स्टर पर है। जैसे मॉन्स्टर को कंट्रोल करने के लिए उसके अंदर भी किसी को बैठना पड़ जाता है, वैसे ही इस इन्वेंशन के अंदर भी एक सीट है जिस पर बैठकर इसे कंट्रोल किया जा सकता है। इसकी हाइट और चौड़ाई काफी ज्यादा है और फ्यूचर में नई तरह की रेसिंग के लिए इसे बनाया गया है। कई तरह के अलग अलग करें और ये भी ज्यादा बदलता जाता है और इसके अंदर लिथियम एलर्जी के सेल दिए गए हैं जो इसे ताकत देते हैं। नंबर नौ, बी एल जी सिक्सटी। लंबी लंबी हाइट से लोगों को नीचे उतारने वाली आपने बड़ी बड़ी क्रेनें देखी होंगी, लेकिन आप स्क्रीन पर जो ये मशीन और व्हीकल देख रहे हैं ना, इसके बाद में दो ऐसे हाथ हैं जो बड़ी बड़ी क्रेन से भी ज्यादा लंबे हैं दोस्तों। मेटेलिक टायर और चैनल सिस्टम की मदद से सरफेस पर चलने वाले इस व्हीकल के दो हाथ हवा में जाकर एक और बार खुल जाते हैं और इतने लंबे हो जाते हैं कि एक अच्छा खासा सरफेस तैयार हो जाता है, जहां पर इमरजेंसी में किसी भी तरह का रोड नहीं बचता, पुल नहीं बचता, वहां पर आप इस व्हीकल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कुछ ही मिनट में अपने आप को पूरी तरह से ओपन कर देता है और हाई क्वालिटी मटेरियल का बना हुआ है। ये बहुत ज्यादा धीरे भी नहीं चलता और अच्छी खासी स्पीड के साथ कहीं भी पहुंच जाता है और खतरनाक से खतरनाक सरफेस पर एक पक्की और बहुत ही मजबूत सरफेस कुछ ही मिनटों में तैयार कर सकता है और इमरजेंसी में लोगों के काम आने के लिए एक बेहतरीन विकल्प है दोस्तों। नंबर आठ, यामाबाइको कायो रिड्स। एक टायर वाली ये कोई गाड़ी नहीं है और ना ही कोई बाइक है और ना ही बच्चों को खेलने का खिलौना है। ये तो खेत में काम आने वाला एक ऐसा मशीन है जिस पर बैठकर आप खेत का कठिन काम कर सकते हैं दोस्तों। खेत की मिट्टी को अगर आपको सही से काटना है तो आप इस मशीन पर बैठकर उसे बिल्कुल सही और एक ही लाइन में काट सकते हैं भैया। अगर आपको अपने खेत में किसी तरह का सेटअप करना है और पानी के बीच से मिट्टी और कीचड़ में सही से काम करना है तो भी आप इस पर बैठकर ऐसा मेहनत वाला और कठिन काम कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपको अपने खेत में किसी तरह की नहर बनानी है तो आप इसके कुछ चक्कर से ही ऐसी छोटी नहर तैयार कर सकते हैं और उसमें अपने खेत के लिए अच्छा खासा पानी स्टोर करके रख सकते हैं। इस मशीन के आगे के पार्ट को सरफेस पर रखकर इसे उठाकर भी चलाया जा सकता है और खेत का काम निपटाया जा सकता है भैया। नंबर सात, ऑटोनोमस इलेक्ट्रिक ट्रैक्टर। ऑटोमेटिक अब घर में काम आने वाली मशीनें ही नहीं, खेत में काम करने वाली मशीनें भी हो चुकी हैं और आपके लिए भी अगर आप खेती करते हैं तो ये ऑटोमेटिक ट्रैक्टर आ चुका है भैया। अगर आप बेटर सोइल ट्रीटमेंट करना चाहते हैं और अपने खेत की मिट्टी को पलटने के लिए किसी बढ़िया ट्रैक्टर का इस्तेमाल करना चाहते हैं जिसके पीछे हाई क्वालिटी का मेटालिक मटेरियल हो और खेत की मिट्टी को नुकसान नहीं पहुंचाए, तो आप इस ट्रैक्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। 500 किलोवाट का पावर इस ट्रैक्टर में है जो किसी भी तरह की कट हो मिट्टी को भी अपने पीछे से खेलते हुए पलटने के कैपेबल है और उसके टायर भी बिल्कुल नॉर्मल ट्रक के टायर से बिल्कुल अलग है भैया। अगर आपके पास अच्छी खासी जगह है और आप कम वक्त में अपने खेत की मिट्टी का बढ़िया ट्रीटमेंट करना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका आगे का इंटरफेस बिल्कुल भी खेत के एरिया को नुकसान पहुंचाने वाला नहीं है और दूसरे ट्रक के मुकाबले काफी ज्यादा छोटा है और ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक है, यानी इसमें बैठकर इसे किसी को भी चलाना नहीं पड़ता। नंबर छह, टीएनटी रेस्क्यू सिस्टम। अपने हाथ में इस मशीन को ले लीजिए और फिर किसी भी अच्छी खासी खड़ी गाड़ी के पास पहुंच जाइए और उसकी दो उंगलियों से उस गाड़ी के पुर्जे पुर्जे को दो दो पार्ट में बांट दीजिए। इलेक्ट्रिकल पावर रखने वाली एक ऐसी स्प्रेडर है जिसके साथ गाड़ी में लगे हुए मेटेलिक मटेरियल के पुर्जे इसके आगे बिल्कुल भी नहीं दिखते और कुछ ही सेकंड में गाड़ी के गेट को गाड़ी के बॉडी से अलग करके रख देता है भैया। अगर आप किसी अच्छी खासी खड़ी गाड़ी को टुकड़े टुकड़े देखना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आप इस तरह का कोई काम करते हैं जिसमें पुरानी गाड़ियों का आपको तोड़ना तोड़ना ही काम आता है तो आप इस मशीन को ले सकते हैं। इसकी दो उंगलियों में काफी ज्यादा ताकत है और आप इसे अपने हाथों में लेकर बिना किसी भारी इक्विपमेंट के और मेहनत के इलेक्ट्रिकल तरीके से इसके साथ वर्क कर सकते हैं और ये काफी ज्यादा स्मार्ट तरीके से वर्क करती है और तेजी से भी। नंबर पाँच, राइस हार्वेस्टर। बंगाली हो या गुजराती, अगर चावल का नाम आ जाए तो उन्हें अपने खाने की टेबल की याद जरूर आ जाती है। और ऐसे कई जगह के रहने वाले हैं जिन्हें चावल बहुत ज्यादा पसंद होते हैं और वो ये भी जानना चाहते हैं कि चावल की कटाई आखिर होती कैसे है। अभी तक तो चावल की कटाई के लिए वही पुराना हार्वेस्टिंग सिस्टम इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब पूरी तरह से ऑटोमेटिक तरीके से आपके खाने की टेबल पर आने वाले चावल इस मशीन के साथ खेत में से निकलने भी वाले हैं और डायरेक्ट पैकेट में भी आने वाले हैं। खेत में चावल की खड़ी फसल को ये अपने अंदर ले लेता है और उसमें से चावल को अलग कर देता है, उसे अपने पैकेट तक पहुंचा देता है और बचा हुआ सारा कचरा अपने पीछे टुकड़े टुकड़े करके बाहर कर देता है भैया। इसे बस आपको चलाने के लिए आगे बैठना है और वे बिल्कुल तैयार चावल इसके साइड से आपको मिल जाएंगे। इसे आप डायरेक्ट अपने लिए कहीं भी ले आ सकते हैं दोस्तों। नंबर चार, मॉसमेटिक हाई प्रेशर क्लीननेस। झाड़ू लगाकर हम अपने घर की सरफेस को तो साफ कर लेते हैं, लेकिन इसके साथ बाहर का रोड बिल्कुल भी साफ नहीं हो पाता। लेकिन अब इसकी लीडर के साथ हाई प्रेशर के साथ कंक्रीट का मजबूत रोड और इस पर जमीन मजबूत से मजबूत गंदगी खत्म हो जाएगी और साफ हो जाएगी। हाई प्रेशर इंटेंसिटी के साथ ये वाटर का एयर फ्लो सरफेस पर प्रोवाइड करता है, जिससे सरफेस पर जमी हुई हर तरह की गंदगी से निजात मिल जाती है। इसे आप रोड साफ करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, मॉल साफ करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, बैठने की वुडन वाली सीट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, मशीनों को क्लियर करने के लिए और इस पर लंबे वक्त से जमी धूल मिट्टी को हटाने के लिए क्लीनर का इस्तेमाल। इसके साथ इंडस्ट्री में रखी हुई मशीनों के अंदर के पुर्जों तक सफाई पहुंच जाती है और वो भी हाई प्रेशर के साथ। इसे आप जमीन की तरफ करके भी क्लीनर की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका मुंह ऊपर करके गाड़ियों के नीचे की सफाई करने के लिए भी कर सकते हैं दोस्तों। इसे बस आपको किसी क्लीनर की तरह अपने हाथ में लेना है और आगे चलाते जाना है। ये जहां भी चलता जाएगा उसकी अपनी गोल सरफेस की मदद से उस जगह पर बिल्कुल भी गंदगी नहीं छोड़ेगा।
नंबर तीन J N B C two two double zero. एक ब्रिक को दूसरे ब्रिक से टकरा कर हम तोड़ लेते हैं, लेकिन जहाँ पर भारी भारी पत्थर और स्टोन के टुकड़ों को तोड़ने की बात आती है तो हमेशा खतरनाक और भारी काम हाथ से नहीं कर पाते। मोटे और हाई मटेरियल के बने हुए स्टोन को काटने के लिए इसके जैसी मेटेलिक मटेरियल की बनी हुई कटर का इस्तेमाल किया जाता है। स्टोन के बड़े से पत्थर को सेट करके एक जगह रख देने के बाद आप किसी भी हाइट से इस कटर को उसके ऊपर रख सकते हैं। ये कटार तेजी के साथ उसे बिना नुकसान पहुंचाए काट देगा, यानी कि आसपास के एरिया की कटिंग की वजह से नहीं टूटेगा। इसके साइड में मीटिंग को कम करने के लिए और काम को इक्विपमेंट बनाए रखने के लिए पानी की धार वाली पाइप भी दी गई है और पानी भी गिरता रहता है और कटिंग भी चालू रहती है भैया। ये डिस्क अच्छी खासी बड़ी है और मजबूत से मजबूत तरह की चीजों को काटने के लिए इस्तेमाल की जाती है। अगर आप इस स्टोन के बड़े बड़े ब्लॉक काटना चाहते हैं तो इसे ले सकते हैं। नंबर दो, हॉलमर। आलू जैसी खेत में उगने वाली फसल जो खेत में उल्टी तो है पर ऊपर से बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती, इस तरह की फसल को खेत से निकालना और एक जगह पर जमा करना और फिर उठाकर ट्रैक्टर में रखना बहुत ज्यादा टाइम का और मेहनत का काम होता है दोस्तों। लेकिन अब इस तरह की खेती आपके लिए इस मशीन के साथ बहुत ज्यादा आसान हो जाएगी, जो अपने आगे से भी काम करता है और पीछे से भी। ये अपने सरफेस को खोलकर जमीन पर बिछा देता है, यानी आलू को अपने अंदर खींचता जाता है, खींचता जाता है, खींचता जाता है। इसमें से फिर अन्य से सारी चीजों को जैसे मिट्टी और खेत में फैला हुआ कचरा अलग करके गाने को अपने हाथ से ट्रक के अंदर नोजल के जरिए पहुंचा देता है। इसके सभी पार्ट से पूरी तरह से फोल्डेबल हैं और काम पे वक्त ही जमीन पर रहते हैं या फिर हवा में जब काम पूरा हो जाता है तो आप इन्हें बटोर सकते हैं और ये ट्रक आसानी से इस तरह के काम के लिए एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जा सकता है भैया। नंबर एक, pen tennis balls. Roger Federer जैसे स्टार खिलाड़ी किस टेनिस की मदद से अपना जौहर दिखाकर, अपना गेम दिखाकर स्टार बनते हैं। अब इस टेनिस की बॉल को बनते हुए भी देख लीजिए दोस्तों। नेचुरल सिंथेटिक रबर के बॉर्डर फॉर्म को मशीन में डालकर पूरी क्लीन करके प्रेशर और हीट के प्रेजेंस में एक छोटे क्यूब के फॉर्म में तैयार किया जाता है और फिर इस ग्रुप के फॉर्म को एक आकृति देने के बाद बॉल कर तैयार करने की प्रोसेस चलती है। बॉल को ड्यूरेबल सरफेस देने के लिए कटोरी जैसे शेप में टेनिस का एक तरफ का हिस्सा काटा जाता है और इसी तरह उसके दूसरे हिस्से को भी एक जैसी साइज में काट कर एक मशीन के द्वारा इन्हें जोड़ दिया जाता है, जिस पर ग्लो लगाकर और प्रेशर के जरिए आपस में इन्हें मिलाया जाता है। एक बॉल का आकार ले लेने के बाद इस पर टेनिस का दिखने वाला कलर और न्यूजीलैंड का वोल चेप और नायलॉन का कवर चढ़ाया जाता है। इसकी कटिंग भी इस मशीन के द्वारा ही की जाती है भैया। ग्रीन कलर के नायलॉन के कटे हुए इस पार्ट को मशीन के द्वारा बॉल पर लगा दिया जाता है और ये दो पार्ट एक ही बॉल पर लगाते हैं, जिसमें टेनिस की बॉल का आकार बाहर से दो तरह के जुड़ाव में लगता है। व्हाइट कलर के ग्लो में भीगा कर इन्हें लगाया जाता है और इन्हें पूरी तरह से बॉल पर फिट करने के लिए स्टीम मशीन में गुजारा जाता है और पूरी तरह से इन्हें दबाकर बॉल पर फिट कर दिया जाता है भैया। बॉल पूरी तरह से तैयार हो जाती है और फिर हाथ में लेकर इसके अननेसेसरी पार्ट को काट दिया जाता है और बॉल को बॉक्स में रखकर सेल होने के लिए आगे पहुंचा दिया जाता है। दोस्तों, इस तरह की और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारे वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे दोस्तों। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।